नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Sarkari भारत में। इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं DRDO MTS sorry DRDO CEPTAM का पेपर हुआ था और ये असिस्टेंट टाइपिंग वालों के लिए पेपर था, असिस्टेंट जो डीआरडीओ असिस्टेंट टाइपिंग वालों का पेपर था और ये सेप्टम नाइन का पेपर था, सेप्टम नाइन था, C E P T A M था, सेप्टम नाइन का पेपर था। और ये जो पेपर हुआ था ये पेपर हुआ था नवंबर में। कब हुआ था? नवंबर में हुआ था 2019 में। इस पेपर में कौन-कौन से डीआरडीओ के एग्जाम में क्वेश्चन पूछने को आए थे उन सारे के सारे क्वेश्चंस के बारे में इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं। आप सभी को बता दूं, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले और आप मेरे वीडियोज़ को सबसे पहले देख सकें। इस चैनल पर आपके लिए लगभग लगभग हम सभी प्रीवियस ईयर पेपर्स को करवा रहे हैं जो कि आपके पेपर डीआरडीओ के एग्जाम में आए थे। ये नवंबर में पेपर होता है, फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट दोनों का पेपर मैं आपको करा रहा हूँ यहाँ पर, यानी कि एक शिफ्ट नहीं दोनों शिफ्ट, फर्स्ट शिफ्ट का भी पेपर करा रहा हूँ और ये सेकंड शिफ्ट का भी पेपर आपके लिए लाया जा रहा है। तो दोनों पेपर आपको यहाँ करवाए जाएंगे। इसकी पीडीएफ चाहिए आपको तो पीडीएफ आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में मिल जाएगी। चलिए समय ना गवाते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, पहला प्रश्न क्या आया था पेपर में? डीआरडीओ के पेपर में क्वेश्चन पूछा जाता है, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2019 का आयोजन कहाँ किया गया? जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2019 का आयोजन कहाँ किया गया था? तो ये किया गया था जापान में, और ऑप्शन में आपका जापान मौजूद था। ओके, अब जापान की राजधानी क्या है? तो ये भी क्वेश्चन अब न्यू एग्जाम के लिए DRDO MTS के लिए क्वेश्चन बन सकता है। जापान की राजधानी क्या है? तो टोक्यो है। और यहाँ के जो प्रधानमंत्री हैं ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि जो जापान है इसके प्रधानमंत्री हैं कौन? शिंजो आबे हैं। कौन है? शिंजो आबे हैं। तो आपसे क्वेश्चन पूछा गया था डी जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2019 का आयोजन कहाँ किया गया था? तो जापान में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन आया था, दिल्ली की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी? The first chief minister of women of Delhi, यानी कि दिल्ली की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन आ, कौन थी? और सबसे बड़ी बात यह है कि महिला मुख्यमंत्री के बारे में पूछा है, तो ये क्वेश्चन क्यों एग्जाम में आया इसका भी कारण मैं आपको बताता हूँ। इसका एग्जाम में आने का कारण था क्योंकि उस समय जो सुषमा स्वराज थी, कौन? सुषमा स्वराज थी, उस समय कौन थी? देखिए अगर सुषमा स्वराज की बात की जाए तो 2019 नवंबर में, नवंबर 2019 की बात की जाए तो इस इस समय की बात की जाती है तो ये चर्चा में रही थी क्योंकि इनका उसी समय निधन हुआ था, यानी कि उसी टाइम पर इनका क्या हुआ था, निधन हुआ था।
तो फिर यहाँ से ये क्वेश्चन ये चर्चा में रही, तो इस प्रकार ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ लिया गया उसी टाइम पे। और क्वेश्चन पूछ लिया गया दिल्ली की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी, तो इसका सही आंसर है सुषमा स्वराज। ये बा-, अगर बात की जाए मुख्यमंत्री बनने के बाद, अगर 2014 में जब मोदी जी की सरकार बनती है, यानी कि सॉरी मोदी जी की सरकार नहीं, एनडीए की सरकार बनती है, कभी भी मोदी सरकार नहीं बोलते, मोदी सरकार एग्जाम के दृष्टिकोण से अगर इंटरव्यू में पूछा जाता है किसकी सरकार है तो आपको बोलना होगा एनडीए की सरकार है। ओके, तो ये विदेश मंत्री भी रही हैं। और इनकी खास बात थी, एक स्टेटमेंट था इनका जो कि काफ़ी चर्चित था और एग्जाम में पूछता भी है। इनके बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है कि यूनाइटेड नेशन में इन्होंने एक बात कही थी, क्या कहा था? जिनके खुद के घर कांच के बने होते हैं दूसरों पर पत्थर उन्हें नहीं फेंकना चाहिए। पाकिस्तान के लिए ये बात इन्होंने बोली थी, तो हो सकता है एग्जाम में इस बार इस प्रकार का क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र कहाँ पर स्थित है। देखिए कई बार रिपीट कर करके मैं आपको बता चुका हूँ कि अगर डीआरडीओ का पेपर आप देना चाह देने जा रहे हो तो आपको इसरो के बारे में कंप्लीट नॉलेज होनी चाहिए, यानी कि इसरो के बारे में आप लगभग 30 से 35 क्वेश्चन है उनको रट के जाइएगा। और मैं भी आपको चैनल पर मैंने एक वीडियो डाल दिया है, उसमें भी आप देख सकते हैं। डीआरडीओ के बारे में भी आपको 10 से 15 क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि रिपीटेड होते हैं, डीआरडीओ रिपीट कर करके पूछता है, तो उन क्वेश्चंस को अभी आप कंप्लीट कर लीजिएगा। आपसे पूछा गया सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र कहाँ पर स्थित है, तो ये क्वेश्चन आया तो जो सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र है ये कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में है। कहाँ पर स्थित है? आंध्र प्रदेश में स्थित है। और आंध्र प्रदेश में भी कहाँ से इसे लॉन्च किया गया था, सॉरी जो केंद्र है ये सेंटर कहाँ पर है? हरिकोटा में है। कहाँ पर है? हरिकोटा में। तो आंध्र प्रदेश हरिकोटा में सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र स्थित है। अब देखिए ये क्वेश्चन अगर आप एग्जाम में बनता है तो आपसे एक क्वेश्चन और पूछ सकता है। तो ये क्वेश्चन एग्जाम में क्यों पूछा जाएगा? देखिए सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र कहाँ पर स्थित है? आंध्र प्रदेश हरिकोटा में स्थित है। तो ये क्वेश्चन एग्जाम में क्यों आएगा वो समझिए। आपसे रिलेटेड क्वेश्चन, आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है इसरो के बारे में। तो जो इसरो है इसकी फुल फॉर्म होती है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। और जो चंद्रयान टू था इसको भी इस, इसरो ने लॉन्च किया था। और जो चंद्रयान फर्स्ट था इसको भी किसने लॉन्च किया था? इसरो ने ही लॉन्च किया था। इसके बारे में एक क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है इसरो के बारे में, पीएसएलवी की फुल फॉर्म क्या होती है, ये क्वेश्चन बनता है। और जीएसएलवी की फुल फॉर्म क्या होती है, आपको बता दूँ जीएसएलवी के बारे में तो एग्जाम में क्वेश्चन आपको आया ही था और क्वेश्चन आया था जीएसएलवी की फुल फॉर्म क्या होती है। तो देखिए पीएसएलवी की फुल फॉर्म होती है पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। क्या होती है friends? Polar satellite launch vehicle होती है। और जो जीएसएलवी होता है जियो सिनोरोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, इसकी फुल फॉर्म होती है जियो सिनोरोनस लॉन्च व्हीकल। जो इसरो है इसका जो हेडक्वार्टर है ये है बेंगलोर में। कहाँ पर है? बेंगलोर में। तो ये भी क्वेश्चन आपसे कई बार पूछा जाता है। ओके, और इसके जो चीफ हैं, इसरो के जो चीफ हैं वो कौन है? के सिवान हैं। ये भी क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है और पूछता रहेगा जब तक ये के सिवान इसके अध्यक्ष हैं। ओके, तो इस प्रकार का क्वेश्चन भी एग्जाम में देखने को मिलता है। ओके, अब बात की जाए सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र की, तो ये आंध्र प्रदेश हरिकोटा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो क्वेश्चन नंबर फोर पूछा गया था पेपर में, क्या आया था? विश्व रक्तदान दिवस कब मनाया जाता है? क्वेश्चन आया था क्या? विश्व रक्तदान दिवस कब मनाया जाता है? ब्लड डोनेशन डे किस दिन मनाया जाता है? वर्ल्ड ब्लड डोनेशन डे किस दिन मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है चौदह जून को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? चौदह जून को मनाया जाता है ब्लड डोनेशन डे। एक क्वेश्चन और काफी ज्यादा पूछा जाता है, लेबर डे किस दिन मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है एक मई को। अब देखिए एक क्वेश्चन मैं अपनी तरफ से बता रहा हूं और ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नौ अगस्त को, कब? नौ अगस्त को हिरोशिमा और नागासाकी पर, हिरोशिमा और नागासाकी पर, हिरोशिमा और नागासाकी पर अमेरिका ने, अमेरिका ने क्या किया था? जापान के, जापान के हिरोशिमा और नागासाकी पर अमेरिका ने परमाणु बम से हमला किया था। ओके, तो ये क्वेश्चन भी आपसे पूछ सकता है नौ अगस्त वाला। और देखिए परमाणु बम की बात है तो ये इस प्रकार का क्वेश्चन तो एग्जाम के लिए बनता है क्योंकि आप डीआरडीओ की तैयारी कर रहे हैं। ओके, एक क्वेश्चन आया था, एक व्यक्ति अपनी मासिक आय का सत्रह प्रतिशत बचत करता है, यदि उसका मासिक खर्च उनचास सौ अस्सी रुपये हो तो उसका मासिक आय कितनी है? एक बात बताइए, सत्रह प्रतिशत खर्च करता है, सेविंग कितनी है उसकी? सेवनटीन परसेंट है, तो इसका मतलब उसका एक्सपेंडिचर यानी कि खर्च कितना होगा? तिरासी प्रतिशत होगा। अब तिरासी प्रतिशत की वैल्यू दे रखी है, यानी कि मासिक खर्च कितना दे रखा है? उनचास सौ अस्सी रुपये, तो सौ प्रतिशत की वैल्यू क्या होगी? उनचास सौ अस्सी बटे तिरासी गुणा सौ। आप इसे सॉल्व कर लीजिएगा तो four nine eight zero double zero upon eighty three, तो इसका डिवाइड लगा लीजिएगा, आपको आंसर मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, माइक को ओ जी एम सी लिखा जाता है तो सी ए सी आई ए डी को क्या लिखा जाएगा? तो ये क्वेश्चन आया था, मैं आपके लिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करके बता देता हूं। ओके, देखिए इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे वो समझिए। क्वेश्चन क्या था? क्वेश्चन था एम आई के ई, इसको क्या लिखा जाता है? इसको लिखा जाता है ओ जी एम सी। क्या लिखा जाता है? ओ जी एम सी। एम आता है तेरह, मेरा तेरह, आई नौ, जे के के ग्यारह पे आता है और ई आता है पाँच पे, ओ आता है पंद्रह पे, जे आता है सात पे, मेरा तेरह, सी तीन पे आता है। ओके, तो अब यहाँ से आप अगर आप देखेंगे तो ये क्वेश्चन आया है, तो देखिए सबसे पहले इसमें क्या हुआ? प्लस टू, फिर हुआ माइनस टू, फिर हुआ प्लस टू और फिर हुआ माइनस टू। अब आपसे क्वेश्चन क्या पूछा है? सी आई ए डी को क्या लिखेंगे? सी आई ए डी। ओके, तो सी आता है तीन पे, आई आता है नौ पे, ए आता है एक पे और डी आता है चार पे। तो सबसे पहले आपको प्लस टू करना है। प्लस टू करने पर ये क्या बनेगा? सी तीन और दो पाँच, पाँच पे आता है ई।
नौ, नौ में से दो गए तो सात, सात पे आता है जी। ए, एक में दो जोड़ोगे आप क्या करोगे, प्लस टू करोगे तो कितना आएगा, एक दो तीन हो गया, तीन पे आता है सी और डी में से दो घटाओगे यानी कि दो, दो पे आता है बी, तो ई जी सी बी आंसर हो गया। क्या होगा आपका आंसर हो जाएगा ई जी बी सी, और यही आंसर आपके ऑप्शन में दे रखा था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था मरणोपरांत प्रथम भारत रत्न किसे दिया गया? मरणोपरांत किसे भारत रत्न दिया गया? देखिए एक व्यक्ति थे जिनका नाम था लाल बहादुर शास्त्री। क्या था? लाल बहादुर शास्त्री जिनका नाम था, देश के दूसरे नंबर के प्रधानमंत्री थे। किस नंबर के प्रधानमंत्री थे? दूसरे नंबर के प्रधानमंत्री थे पंडित जवाहरलाल नेहरू के बाद। आपको याद होगा ताशकंद में, ताशकंद में इनकी क्या हुई थी? मृत्यु हुई थी। मृत्यु नहीं, इनको एक तरीके से स्वर्ग मिला था। ओके, मैं तो उस पर कोई भी डिस्कशन नहीं करना चाहूँगा जो भी हुआ था उसके बारे में। तो इनके बारे में बताया जाता है, बहुत कुछ बताया जाता है, किसानों के बहुत ज़्यादा हितैषी थे लाल बहादुर शास्त्री जी। तो ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था थॉमस कप किस खेल से संबंधित है? क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर एट पूछा गया था थॉमस कप किस खेल से संबंधित है? थॉमस कप किस खेल से संबंधित है? तो ये क्वेश्चन का आंसर गलत लिखा है यहाँ पे। तो थॉमस कप जो है वो बैडमिंटन से संबंधित है। किससे संबंधित है? बैडमिंटन से संबंधित है। एक बार इसे चेक कर लीजिएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? भारत का मैनचेस्टर किस शहर को कहा जाता है? देखिए भारत, भारत का जो मैनचेस्टर है, भारत का जो मैनचेस्टर है ये कहा जाता है अहमदाबाद को। किसको कहा जाता है? अहमदाबाद। और ये अहमदाबाद कहाँ पड़ता है? ये अहमदाबाद है गुजरात में। कहाँ पर पड़ता है? गुजरात में। गुजरात के मुख्यमंत्री कौन है? प्रमोद, बताइएगा आप। ओके, अब मैं इस, इसको यहीं छोड़ूँगा, आप बताइएगा, कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, दो संख्याओं का अनुपात चार और सात का है, प्रत्येक संख्या में आठ जोड़ने पर इनका अनुपात तीन अनुपात पाँच हो जाता है, संख्याएँ ज्ञात कीजिए। देखिए दोनों संख्याओं का अनुपात कितना है? चार सात का। लेट सपोज कर लीजिए कि हमने x का मल्टीपल कर दिया दोनों संख्याओं में। देखिए रेशियो में क्या होता है, कुछ ऐसा होता है जो छूटा रहता है, तो हमने मान लिया कि जो छूटा हुआ है वो x है। दोनों संख्याओं में अगर आठ जोड़ दिया जाता है तो इनका अनुपात तीन अनुपात पाँच हो जाता है। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो कितना बनेगा, पाँच चौका बीस एक्स प्लस आठ पंजे चालीस इक्वल टू सात तिया इक्कीस एक्स प्लस आठ तिया चौबीस। ओके, तो बीस एक्स को ट्रांसफर करेंगे तो एक्स चालीस में से चौबीस गए तो कितने बचेंगे, चौदह बचेंगे। तो वो संख्या क्या थी, संख्या क्या थी, तो चार एक्स का मतलब हो गया चौदह चौका छप्पन और सात एक्स का मतलब हो गया, क्या हो गया, चौदह पंच सत्तर, चौदह छिंग चौरासी, चौदह सत्ते अट्ठानवे, और ये अट्ठानवे और छप्पन ये आंसर आ जाएंगे। तो संख्या आपको मिल गई। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था? क्वेश्चन आया था एग्जाम में, देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा गया था। क्वेश्चन आया था आरबीसी का निर्माण कहाँ होता है? आरबीसी का निर्माण कहाँ पर होता है? देखिए बहुत ज़्यादा आसान सवाल है। सबसे पहले इस क्वेश्चन के बारे में थोड़ा सा मैं इसको तोड़ने की कोशिश करता हूँ। देखिए एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, रिपीटेड क्वेश्चन आते बहुत हैं, तो रिपीटेड क्वेश्चन ये भी बन सकता है। क्वेश्चन आया था आरबीसी का निर्माण कहाँ होता है? तो देखिए आरबीसी का निर्माण होता है अस्थि मज्जा में, और अस्थि मज्जा को बोलते हैं बोन मैरो। क्या बोलते हैं? Bone marrow. अब देखिए बोन मैरो जो होती है इसके बारे में खासियत क्या है, इस बोन मैरो में ही ब्लड बनता है, इस बोन मैरो में ही आरबीसी का निर्माण होता है, इस बोन मैरो में ही डब्ल्यूबीसी का निर्माण होता है, इस बोन मैरो में ही प्लाज्मा का निर्माण होता है। यानी कि ये सारी की सारी चीज़ें कहाँ पर निर्माण होता है? बोन मैरो में। बोन मैरो होता क्या है, जो बड़ी बड़ी हड्डियाँ होती हैं, जो बड़ी बड़ी हड्डियाँ होती हैं, हड्डियाँ ऐसे होती है हड्डी, तो इन हड्डियों के जो बीच वाला पार्ट होता है इनको बोलते हैं बोन मैरो, और इन बोन मैरो में ही क्या बनता है? ब्लड का निर्माण होता है। यानी कि आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लाज्मा और जो भी ब्लड वगैरह है सब कुछ इसी के अंदर निर्माण होता है, यानी कि अस्थि मज्जा में ही इसका निर्माण होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था? नेक्स्ट क्वेश्चन आया था मानव शरीर के अंदर रक्त किसकी उपस्थिति के कारण नहीं जमता है? अगर सोचिए, अगर आप ठंडे पड़ जाएं तो कहीं ऐसा तो नहीं हो, ऐसा तो होता नहीं है कि जो आपका शरीर का ब्लड है वो क्या बन जाए, एक तरीके से बर्फ बन जाए। कभी आपने ब्लड को बर्फ बनते देखा है? तो ऐसा तो नहीं होता। किसके कारण नहीं होता है ये? तो हेपेरिन नामक पदार्थ के कारण नहीं होता है। किसके कारण नहीं होता है? हेपेरिन नामक पदार्थ के कारण ऐसा नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो इसका सही उत्तर है राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। और आर्टिकल 52 में राष्ट्रपति के बारे में बताया गया है। भारत का एक राष्ट्रपति होगा, इसके बारे में किसमें बताया गया? अनुच्छेद 52 में, आर्टिकल 52 में बताया गया है। ओके, तीन क्वेश्चन और पूछता है आपसे, एक नाम याद कर लीजिए सरला। क्या याद कर लीजिए? सरला। और इससे पहले देखिए मुख्य चुनाव आयुक्त का, मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करते हैं। आपसे क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है भारत के पहले मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? पहले मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो ये है सुकुमार सेन। कौन है? सुकुमार सेन। जो सुकुमार सेन है वो भारत के पहले मुख्य चुनाव आयुक्त हैं। और आपसे एक क्वेश्चन और पूछ सकता है, अगर राष्ट्रपति से रिलेटेड क्वेश्चन पूछता है तो आपसे उपराष्ट्रपति से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछ सकता है। उपराष्ट्रपति के लिए कौन सा अनुच्छेद है कि भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा, इससे रिलेटेड अनुच्छेद है आर्टिकल नंबर 63। कौन सा होता है? अनुच्छेद तिरसठ में बताया गया कि भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा। तो ये भी क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछ सकता है। अब देखिए आपको याद कर लेना है एक ट्रिक सरला। सरला से रिलेटेड, सरला का मतलब होता है, स का मतलब हो गया संसद, स का मतलब हो गया संसद, र का मतलब हो गया राज्यसभा, क्या हो गया राज्यसभा, और ला का मतलब हो गया लोकसभा। बस इसको याद कर लीजिए, हो गया आपका काम। ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में अब की बार देखने को मिल सकता है। स का मतलब संसद, र का मतलब राज्यसभा और ला का मतलब ला का मतलब लोकसभा। संसद जो आती है वो अनुच्छेद 79 के अंतर्गत संसद के निर्माण के बारे में बताया गया है कि भारत की एक संसद होगी। अब संसद में क्या-क्या होता है वो मैं अभी, अभी आपको बताता हूँ। अब बताया गया राज्यसभा के बारे में। राज्यसभा के बारे में आर्टिकल अस्सी में बताया गया है। और जो राज्यसभा होती है ये एक स्थायी सदन होता है। क्या होता है? स्थायी सदन होता है। क्या होता है? स्थायी सदन होता है। और इसका दूसरा नाम है उच्च सदन। इसको उच्च सदन के नाम से भी जाना जाता है। किसको? राज्यसभा को। दूसरी बात आती है लोकसभा की। लोकसभा का जो अनुच्छेद है, आर्टिकल है वो कौन सा है? इक्यावन। अनुच्छेद इक्यासी के अंतर्गत बताया गया कि भारत का एक लोकसभा होगा। क्या होगा? भारत का एक लोकसभा होगा। और जो लोकसभा है इसके बारे में भी कई सारी चीज़ें बताए रखी हैं। अब क्या बता रखी हैं वो समझिए। जो लोकसभा होती है ये कैसी होती है? हाँ, ये निम्न सदन होती है। क्या बोलते हैं? निम्न सदन बोलते हैं। पहली बात तो ये, ये निम्न सदन होता है। और ये जो होती है ये अस्थायी सदस्य सदन होता है। कैसा होता है? अस्थायी सदन होता है। इसका मतलब ये कैसा होता है? ये भंग हो जाता है। क्या हो जाता है? लोकसभा भंग हो जाती है। कौन भंग करता है? राष्ट्रपति इसको भंग करते हैं। कब करते हैं इसको भंग? आ, हर एक पाँच साल बाद राष्ट्रपति इसको क्या कर देते हैं? भंग कर देते हैं जब चुनाव होता है। यानी कि लोकसभा डिजॉल्व हो जाती है, राज्यसभा कभी भी डिजॉल्व नहीं होती। राज्यसभा में हर दो वर्ष बाद क्या होता है? चुनाव होता है। क्या होता है? हर दो वर्ष बाद राज्यसभा में चुनाव होता है। तो ये भी क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। राज्यसभा में छह वर्ष के लिए जो उम्मीदवार चुना जाता है उसको छह वर्ष के लिए चुना जाता है। दस विधायकों पर एक राज्यसभा में जो सांसद है वो चुना जाता है। और लोकसभा में क्या होती है? उम्र सीमा होती है पाँच वर्ष की। कितनी होती है? पाँच वर्ष की। यानी पाँच वर्ष से कोई भी व्यक्ति अधिक सांसद नहीं रह सकता है, आपातकाल की स्थिति को छोड़कर। ओके, तो ये भी क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, संसद, राज्यसभा और लोकसभा से रिलेटेड ये सभी के सभी क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। एक क्वेश्चन, यही क्वेश्चन रिपीट मैं फिर करता हूं। राज्यसभा कभी भी भंग नहीं होती है, लोकसभा भंग हो जाती है। संसद आर्टिकल 79 के अंतर्गत आती है, राज्यसभा अनुच्छेद 80 के अंतर्गत आती है और लोकसभा के बारे में बताया गया कि यह आर्टिकल एट्टी वन के तहत आती है। भारत के पहले मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? तो ये थे सुकुमार सेन। कौन थे मुख्य चुनाव आयुक्त? ये पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे सुकुमार सेन। ये भी क्वेश्चन बन सकता है वर्तमान में कौन है, ये भी क्वेश्चन बन सकता है, फिर मैं बता देता हूं आपको वर्तमान में कौन है। भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त वर्तमान में कौन है? तो ये हैं सुनील अरोड़ा। कौन है? सुनील अरोड़ा जी। तो ये इनसे रिलेटेड भी क्वेश्चन आपसे देखने को मिलेगा। वर्तमान करंट अफेयर्स में ये क्वेश्चन पूछ सकता है। इसके मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? सुनील अरोड़ा। तो इसके दो उपाध्यक्ष भी हैं, एक है अशोक लवासा, अशोक लवासा और दूसरा आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है, ये आपका होमवर्क है। ओके, तो ये भी क्वेश्चन आपसे रिपीटेड रिपीटेड बनता है और एग्जाम में ये क्वेश्चन आपसे पूछेगा। ओके, तो अब आपको एक क्वेश्चन और लिखना है कि जो चुनाव आयोग है, निर्वाचन आयोग है, ये किस आर्टिकल के अंतर्गत आता है, यानी कि किस अनुच्छेद में चुनाव आयोग के बारे में बताया गया है। तो मैंने सारी की सारी डिटेल आपको यहाँ पर दे दी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है, जैसे जो सुप्रीम कोर्ट होता है, क्या होता है सुप्रीम कोर्ट, जो सुप्रीम कोर्ट का सुप्रीम कोर्ट का जो सुप्रीम कोर्ट के जो जज होते हैं, मुख्य जज होते हैं, मुख्य न्यायाधीश होते हैं, इनका जो निर्वाचन होता है, यानी कि इनको जो निर्वाचन है, इनको जो शपथ दिलाते हैं, ये कौन दिलाते हैं? पहली बात, इनको शपथ दिलाते हैं राष्ट्रपति महोदय। कौन मिला दिलाते हैं? राष्ट्रपति महोदय। इनको किस आधार पर चुना जाता है? तो ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कॉलेजियम सिस्टम के आधार पर। किसके आधार पर? कॉलेजियम सिस्टम। कॉलेजियम सिस्टम के आधार पर आ, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश का चयन किया जाता है। ओके, तो ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। राष्ट्रपति का जो चुनाव निर्वाचन होता है वो पृथक निर्वाचन मंडल के पृथक निर्वाचक मंडल के तहत एकल संक्रमणीय मत पद्धति द्वारा इनका चुनाव किया जाता है। ओके, तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? तांबा किसका मिश्र धातु है? तांबा किसका मिश्र धातु है? तो एक होता है जस्ता और एक होता है तांबा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत और चीन के बीच सीमा रेखा क्या कहलाती है? देखिए भारत और चीन के बीच की जो सीमा रेखा है, दो देश हैं, भारत और चाइना। भारत के जो प्रधानमंत्री हैं वो कौन है? नरेंद्र मोदी हैं। और राष्ट्रपति कौन है? रामनाथ कोविंद हैं। अगर चाइना की बात की जाए, यह क्वेश्चन डीआरडीओ के पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है। अगर चाइना की बात की जाए तो चाइना के जो राष्ट्रपति हैं कौन है? वो शी जिनपिंग है। कौन है? शी जिनपिंग है। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, बहुत आसान क्वेश्चन है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। अब बात आती है भारत और चीन के बीच की जो सीमा रेखा है इसको क्या बोलते हैं। अगर भारत और चीन के बीच की सीमा रेखा से रिलेटेड क्वेश्चन आपसे इस बार पूछा गया था तो इस बार आपसे पूछा जा सकता है कि बताइए कि भारत और पाकिस्तान के बीच की भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा को, रेखा को क्या कहा जाता है? देखिए आपको पता ही है पाकिस्तान कैसा है, पाकिस्तान खतरे वाला देश है। खतरे वाला देश का मतलब हो गया खुद तो उड़ेगा ही, दूसरों को भी उड़ाएगा, यानी कि कैसा हो गया, रेड जोन मान सकते हैं, पबजी वाला रेड जोन मान सकते हो इसको, यानी कि पबजी वाला रेड जोन मान सकते हो, खुद भी उड़ सकता है और दूसरों को भी उड़ा सकता है। इसका मतलब क्या हो गया, खतरे के निशान को दर्शाता है। कौन दर्शाता है? पाकिस्तान दर्शाता है एक तरीके से। अगर पाकिस्तान खतरे के निशान को दर-, दर्शाता है तो मैं इसी से बना देता हूँ रेड क्लिफ। क्या है? रेड क्लिफ, रेड क्लिफ इसको बना देता हूं मैं रेड क्लिफ, यानी कि अपनी तो क्लिप बनाएगा ही बनाएगा और रेड क्लिप और बना देगा, यानी कि हमको भी उड़ा लेगा। यानी कि क्या है, रेड क्लिफ जो रेखा होती है, जो रेड क्लिफ रेखा होती है ये भारत और पाकिस्तान के बीच में है। कौन सी रेखा? रेड क्लिफ रेखा भारत और पाकिस्तान के बीच में। क्वेश्चन आपसे पूछा गया था भारत और चीन के बीच में कौन सी सीमा रेखा है, तो यह है मैकमोहन रेखा। कौन सी रेखा है? मैकमोहन। ये मित्रता को, मैक का मतलब हो गया मित्रता, एक तरीके से समझ लीजिए याद करने के लिए। मैक का मतलब समझ लीजिए मित्र, और मोहन, मेरे मित्र से मेरे मित्र मोहन से क्या करा दो, दोस्ती करा दो। तो बस ऐसे ही याद कर लेना मैकमोहन रेखा किसके बीच में, भारत और चीन के बीच में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था गौतम बुद्ध के बारे में। ये क्वेश्चन आपको बता दूं जैन धर्म से रिलेटेड, जैन धर्म से और बौद्ध धर्म से, ये तो मान लो कि छपके आएगा ही आएगा पेपर में, ये क्वेश्चन तो बनता ही बनता है क्वेश्चन है, और ये पेपर में आया भी है क्वेश्चन। क्या पूछा, गौतम बुद्ध को कौन सी जगह ज्ञान की प्राप्ति हुई? कोई भी बता देगा, कोई भी बता देगा। इसका मतलब क्या है, इसका आंसर बोध गया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था भारत में आज़ादी के बाद पहला आम चुनाव कब हुआ था? भारत में आज़ादी के बाद पहला आम चुनाव कब हुआ था? तो आपको बता दो भारत में पहल आज़ादी के बाद जो पहला आम चुनाव था वो हुआ था उन्नीस सौ बावन में। अब क्वेश्चन ये तो बना था कब, 2019 नवंबर में, जब आपका एग्जाम हुआ था। लेकिन इस बार एग्जाम में कौन सा क्वेश्चन बनेगा, इसी क्वेश्चन को वो घुमाएगा। कैसे घुमाएगा? जो संसद का पहला अधिवेशन है, किसका? संसद का पहला अधिवेशन, संसद का पहला अधिवेशन जो हुआ था अधिवेशन, या राज्यसभा का जो पहला अधिवेशन हुआ था, या लोकसभा का जो पहला अधिवेशन हुआ था, यहाँ से तीन जगह से आपके क्वेश्चन को रिपीट करेगा। क्वेश्चन क्या आया था, भारत में आज़ादी के बाद पहला आम चुनाव कब हुआ था? ये क्वेश्चन 2019 में पूछा गया। इस बार क्वेश्चन पूछेगा संसद में अधिवेशन या राज्यसभा का अधिवेशन या लोकसभा का अधिवेशन कब हुआ था? तो ये हुआ था 13 मई उन्नीस सौ बावन को, 13 मई 1952 को, 13 मई 1952 को राज्यसभा, लोकसभा और संसद तीनों का अधिवेशन हुआ था और इसका जॉइंट सेशन बुलाया था। किसने बुलाया था जॉइंट सेशन? राष्ट्रपति महोदय ने बुलाया था। राष्ट्रपति महोदय उस समय कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद उस समय क्या थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कौन थे उस समय? राष्ट्रपति थे। ये कौन थे? भारत के पहले राष्ट्रपति थे। ओके, अब राज, राष्ट्रपति से रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछा गया, उन्नीस सौ बावन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया, तो पहला क्वेश्चन पूछ सकता है भारत के पहले रक्षा मंत्री कौन थे?
आपसे पूछ सकता है भारत के पहले विदेश मंत्री कौन थे, तो ये भी तो पूछ सकता है विदेश मंत्री कौन थे। आपसे पूछ सकता है एजुकेशन मिनिस्टर कौन थे, भारत के पहले शिक्षा मंत्री कौन थे। तो आपको बता दूं भारत के पहले रक्षा मंत्री थे बलदेव सिंह। कौन थे? बलदेव सिंह। भारत के पहले विदेश मंत्री कौन थे? तो ये थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। पंडित जवाहरलाल नेहरू ही भारत के पहले प्रधानमंत्री थे और ये ही भारत के पहले मुख्यमंत्री थे। एजुकेशन मिनिस्टर शिक्षा मंत्री की बात की जाए तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद पहले भारत के शिक्षा मंत्री थे। अब इंटरेस्टिंग बात यह है कि जो जब पंडित जवाहरलाल नेहरू हैं, कौन है? पंडित जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू। ओके, तो ये क्वेश्चन बनता है इनसे रिलेटेड, ये कि ये विदेश मंत्री थे। सबको प्रधानमंत्री के बारे में पता है लेकिन इन किसी को ये नहीं पता रहता कि भारत के पहले विदेश मंत्री भी थे। अब खास बात यह है कि इनकी जो बहन थी उनका नाम था विजय लक्ष्मी पंडित। क्या था? विजय लक्ष्मी पंडित। ओके, तो ये भी क्वेश्चन पूछता है। तो जो विजय लक्ष्मी पंडित हैं यानी कि पंडित जवाहरलाल नेहरू की बहन थी, ये यूएन की, यूएन में, यूएन यानी कि यूनाइटेड नेशन में, संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत की ओर से पहली महासचिव बनी थी। भारत की ओर से पहली महासचिव बनी थी कौन? विजय लक्ष्मी पंडित, भारत की ओर से। ओके, तो ये भी क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। तो मैंने काफ़ी ज़्यादा डिटेल में आपको बता दिया है। और जो 20 क्वेश्चन, 15 से 20 क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आए थे DRDO MTS के, वो मैंने आपको डिस्कस किए और उन क्वेश्चंस को डिस्कस किया जो क्वेश्चन अब आ सकते हैं। तो आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।